मुख्यमत्री जैराम ठाकुर ने मंडी लोकसभा क्षेतर से भाजपा सांसद रामसरूप शर्मा के अकस्मिक निधन पर शोक व्यक्त किया है मंडी लोकसभा क्षेतर से भाजपा सांसद रामसरूप शर्मा कर्मट इमांदार चवी के व्यक्ति थे और काफी ज़्यदा सरलसभाब और मदुर भाशी होने के साथ साथ जन सेवा उनका उत्तम उदेश था उन्होंने कहा कि ये मंडी के साथ साथ परदेश और भाजपा संगठन के लिए बहुत बड़ी एक्षाती है जिसकी भरपाई नहीं हो सकती है मुक्य मंतरी जैराम ठाकुर ने कहा कि हाल ही में कांगड़ दौरी के दौरान उन्होंने सांसद राम सुरुप शर्मा से बादचीत भी की थी और मंडी नगनिगम चुनावों के मद्दे नजर भी गहरी मंतर ना हुई थी उन्होंने कहा कि उन्होंने उनसे कुछ दिन पूर भी उनसे स्वास्ते के विशे में बात की थी क्योंकि उनके सेहत में वे थोड़ा सा हलकापन महसूस कर रहे थे उन्होंने कहा कि राम सुरुप शर्मा ने इस पर कुछ नहीं कहा था मुके मंतरी जहराम ठाकुन ने देवंगत पुने आत्मा की शान्ती के लिए प्रातना की और परिवार को इस आजहनी पीडा की सेहन करने की शक्ति परदान करने की काम ना भी की मैंने पहले तो हॉस का प्लैन करें ऑमरे स्पीकर साद और नेटा भी पक से हम बात चीजंडेंगे जो भी नियमों के मताब का यह सब चीजित को करेंगे उसके बाद फिर आगे वठकर के आगला निरने इसके बात करेंगे थेंक सूचनल जैसे मेली तो पर हम विश्वासी नहीं और उसके बाद फिर हमने दुबारा कंफर्म करने की कोशिश दी तो बालूं पड़ा कि यह गटना गटी थुई है और सभाविक रूप से बहुत बड़ा दुख है हम सब के लिए परिवार के लिए तो है ही है लेकिन हम संगठन के लिए सरकार के लिए राम सुरूप जी एक सांसत के रूप में बहुत ही ऐसे सांसत के रूप में जो बहुत बिलनसार थे कारकरतों के साथ आम जंता के साथ सहज रूप से मिलना और वही उनकी एक खासी थी मंडी लोकसाबाक शेतर से दो बार सांसत रहे और दोन सबसे बड़ा जीतने का अंतर राम सुरुप जी का रहा है और उसमें सबसे बड़ी जो कॉंट्रिबूशन उनकी जीत में वह सहजता सरलता लोग उन सब लोग विचलित है और उनकी आत्मों को शांती दे और उनके परिवार को इस दुख को सेहन करने की शक्ति दे ऐसी मतरातना करता हूं लेकिन बहुत बड़ी क्षाती इस प्रदेश को हुई है उनके इस निदन से सब कोई पता चल पाया है अभी तक की बजा क्या है निदन की अभी तक तो इस बात को लेकर के ज्यादा कहना उचित नहीं है कि जानकरियर तक नहीं मिल पाई है इन्वेस्टिगेशन की प्रोसर्स शुरू हो गई है अभी इनकी बौडी को वहां से उनके निवास से रिमू सब्सक्राइब जैपूर गहीं थी वह रास्ते में दिल्ली के लिए हैं और बेटे जो है जहां जोगंदर ने से दिल्ली जाने के लिए त्यारी में थे शुआ तो उसके बाद जो भी इन्वेस्टिकेशन के बाद में उसे जो जानकारी मिलेगी उसके बाद ही हम पिछले द मुझा भी कहने लगे हम चार दिन पहले बैट अब कि मैं फटेपूर थे कि बोलताब मौसम अच्छा आ गया तो सदी के मौसम में थोड़ा मैंने अपकी बार परहेज भी रखा खाने भी रखा और अब सब ठीक हो जाएगा तो इसा सारी बातें चर्चा हुई मंडी के कॉर थे कि बार